बलिया उत्तर परदिश की राजधानी लखनों सहर से 400 किलो बिटर और सबुतर से 65 मीटर की उचाई परिस्थेद उत्तर परदिश दे से विसार राजु का एक महत्पून रेलिविश डिसन है जो वानसी रेलिविबे बंदल का पाचवा, नौद इश्टर रेलिविश डिसन का साधवा और उत्तर परदिश राज पर सबसे जाथा HANDLE करने वाले रेलिविश डिसनो के लिसल पे 26 में न Armor पर और और चनाइन और टरमिलेट होने वाले रेलिविश टिसनों के लिस पे 23 नमपर पर उस सबसे जाता प्लेटफॉर्म के लिस पे 48 नमपर पर आता है यानि कि बलिया रेलिविश टिसन उत्तर परदीज के 230 रेलिविश टिसनों पे साविल है जो एक सो वर्सों की अधिक समय से बलिया जीला वासों की साथ साथ आसपास के यातरियों किलके सर्विस पदान कर रही है बलिया रिल्विश्टिसन चपरा वार नसी लाइन पर चपरा मौ साहगंज लाइन पर और इलाहावा चपरा परोनी लाइन पर इस्थित होने की बुझा से बलिया जीला वासुकिल के काफी महत्मून माना जाता है बलिया रिल्विश्टिसन का गठन उस समय किया गया था जिस समय उत्तव परदीश के वानसी रिल्विश्टिसन को बिहार के छपरा रिल्विश्टिसन से जोड़ा जा रहा था ठीक उसी समय बलिया रिल्विश्टिसन का भी गठन किया गया था जब बात हो बलिया की तो हम यहां के आलू टिक्की चाट को और कुलडवाली लस्टी को कैसे बुश सकते हैं यहां का आलू टिक्की चाट और कुलडवाली लस्टी पूरे बलिया जन्पत में मसूर है इसके बेगेन यहां की यात्रा अधोरी है इसलिए जब कभी भी बल्या आये तो यहां के आलू टिक्की चाट के साथ साथ कुल्लडवाली लस्टी का मज़ा जोर लें क्योंकि जितना कलकत्ता का रसगुला, मथुरा का पेड़ा और बिहार का लिट्टी चोखा मसूर है उतना ही गल्या का आलू टिक्की चाट और कुल् इसलिए वीडियो को आन तक जोर देखना और बिना दिर किये वीडियो को लाइक, चैनल को सस्क्राइब और अपने दोस्तों उसदारों की साथ सियर जोग करना क्योंकि ये तो अभी टेलर है पिक्चर तो अभी बाकी है मेरे दोस्त वैसे आप लोग उत्तर परदीश के कौ करके जोर बताएं बलिया रिलिविश्टेशन का गठन बिटीश सासनकाल के समय देश अजाद होने से पहले साल 1892 पे आज से तकरीपन 131 वस पहले यहां के यात्रियों के विक्सित किया था बलिया रिलिविश्टेशन की सुरुआत मीटर गेज यानि के छोटी लाइन के र बिलाकर चार प्लेटफोर्म और दस पेट्रिया इस्थित है यह सभी प्लेटफोर्म मुख लाइन के रुप में काम करता है जो कि आपस पे सभी प्लेटफोर्म पैदल पुल दुआरा जुड़ा है यहां से रोचाना तकरीपन 15,000 से जादा यात्री सफल करती हैं और कुल कर 72 ट्रेंओं का इस रेलवे श्टिसन पर सेट्वरियर इस्थित हैं इनá 1141 रेलवे श्टिसन उंच्छ एक गलिया रेलविश्टिसन की नाम से पूरे भारत पे जाना जाता है जो उत्तर परदीश के आजमगर परसासनिक मंडल और बलिया जनपत के बलिया नगरपाली का परिशत पे इस्थित है पलिया भारती अरेलवी का एक एक काटेगरी का रेलिवी स्टेशन है यानि कि यह भारती अरेलवी का एक मिडिल और पुराना रेलिवी स्टेशन है जिसका कोड बी यू आई है इस रूश से चलने वाली ज्यादा तरेल गाड़ियों का इस स्टेशन पर स्टॉपस दिया किया बलिया रेलिव स्टेशन के बाध्यम से कुल बिलाकर चार राजधानी एक्सप्रेश, दो हमसफर एक्सप्रेश, दो गरीब नमाज एक्सप्रेश, छे सूपर फास्ट एक्सप्रेश, दो जनसाधारन एक्सप्रेश, दो इंटर सिटी एक्सप्रेश, छालिस मेल आठ मेमू ट्रेन और आठ पेसंजर ट्रेन इस स्टेशन के बाध्यम से बनती है रुकती है और गुजरती है यानि कि बलिया रेल विस्टेशन गुल बिलाकर शासी रेल कार्यों को हैंडल करता है इस शासी रेल कार्यों पे सब्ताहिक ट्रेन पे साविल है इसकी अलाबा बलि बलिया आसपास के इलाकी का एक पर्मुख परिवहन विंदू के रुपें सर्विस्पादान करता है जहां से यात्री उत्तर परदिश की अलावा भारत की अलग अलग सहरोतन बड़ी असानी से पहुंच सकती हैं बलिया से छपरा की दूरी 64 किलो बीटर और वार नसी से बलिया की दूरी तकरीबन 149 किलो बीटर की दोरी पर स्थित है बलिया रिल्विस्टिशन छपरा और वार नसी के बीच में स्थित है बलिया रिल्विस्टिशन पर दिन की आने वाली पहली ट्रेन दरभंगा पूने ए मिनट पर है और पलिया रेलिविश्टेशन से आंतीम ट्रेन निकलने वाली गोंडा आसन सोल एक्सपेस टेन है इसका निधारिस समय रात के 11 बच कर 55 मिनट पर है